नमस्कार आप देख रहे हैं दिव्यांग जगत मैं हूँ आपके साथ बैशाली आईए रुख करते हैं आज की ताल्था खबर पर बंबे हाई कोट ने दिव्यांग वैक्टियों के अधिकार अधिनियम 2016 के तहतर राजिस अलाकार बोट में गैरा अधिकार एक सदस्यों के नियुक्ति नहीं होने को लेकर राजिस सरकार को फटकार लगाई है अधिकार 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 अधिनियम 2016 के नुसार राजियों को विशेश अग्यों सइफ पदेन और गैर अधिकारी के सदस्यों के नियुक्ति कर बोट का गठन करना आवश्यक है पीट को आने विभागों और विकलांग वैक्तियों से संबदित गैर सरकारी संगठनों की गठविदियों की समिक्षा और निगरानिंग करने उनके मुद्दों को उठाने की सिफारिश करने समेत अने महत्पूर्ण कारियों का नर्वहन करने का अधिकार है पीट ने कहा कि हमने आपको परियाप्त समय दिया 27 मार्ट को अंतिमा अदेश दिया था आपको नियुक्ति करने से किस ने रोका राजे में विकलांग वैक्तियों के लिए उपाय करने के लिए बोट की भून का बहुत महत्पूर्ण हो जाती है आज तक बोट में रिक्तियों को नहीं भरा गया पीट ने विकलांग कल्यार भाग के सचिव सुमंत भांगे द्वारा दायर हलफ नामे का हवाला दिया जुसमें कहा गया था कि बोट का अगचन पहली बार 27 फरवली 2018 को किया गया था 17 मार 2020 को गैर अधिकारिक सदस्यों के नियुक्ति वापस दे लिगे उसके बाद से उनकी नियुक्ति नहीं की गए मुंबई में फुटपातों के प्रवेश द्वार पर बुलाड सुरक्षा के उद्दे से लगाए गये थे लेकिन वीलचेयर का स्तमाल करने वाले दिव्यांगों के लिए दरुगम बना दिया गया मुंबई मानगर पालका की ओर से पेश्चेव वकील अनिल सिंग और मुंबई मानगर छेदर विकास प्रादिकरन की वकील अक्षे सिंदे ने कहा कि शहर में फुटपातों पर बुलाड हटाने का काम पूरा हो गया पीट ने BMC और MMRDA को बुलाड को हटाने के लिए उनके द्वारा किये गया कारियों का विवरत देती हुए अलप नामदायर करने का नरदेश दिया है इस खबर में फिलहाल इतना ही अगली खबर में फिर होगी मुलाकार अगर आप हमारी चैनल पर नए है और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुचे आसानी से देखते रहें दिव्यांग जगात नमस्पार